नमस्कार, Education Plus Academy पर आपका स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 22 से आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो लुसेंट गाइड से हम लोग चैप्टर नंबर 4 को सॉल्व कर रहे हैं और आज के वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 22 से आगे के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो पार्ट 1 और पार्ट 2 की वीडियो बनाई जा चुकी है जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर 21 तक कवर कर चुके हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 में क्या है, नाइन माइनस टू पॉइंट फाइव गुने फाइव और गुने में है जीरो पॉइंट थ्री और प्लस क्या है 1। अब इसे क्या करना हम लोगों को सॉल्व करना है। तो 9 का तो 9 ही रहेगा, इसमें हम लोग क्या करेंगे गुना कर लेंगे तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस हो जाएगा। देखिए यहाँ से अगर हम लोग इसको सॉल्व करें, 25 में 5 से गुना कीजिए, 25 गुने 5 तो कितना हो जाएगा 125, और 125 में कितना से करेंगे 3 से, तो ये हो जाएगा 375। दशमलव यहाँ एक अंक के पहले है और यहाँ एक अंक के पहले, मतलब दो अंक के पहले है, तो दशमलव हम लोग कहाँ लिख देंगे दो अंक के पहले, यानी कि 3.75 हो जाएगा। 3 पॉइंट क्या हो जाएगा 75, प्लस क्या है 1, तो 9। अब यहाँ से देखिए 9 और 1 कितना हो जाएगा 10, माइनस थ्री पॉइंट सेवन फाइव घटेगा, तो 10 में से 3.7 घटाना है, तो इस रूप में हम लोग घटाएंगे 10.00 लिख सकते हैं और इसमें 3.75 घटाएंगे तो यहाँ से बचेगा 25 और यहाँ से 9 में से 3 जाए तो बचेगा 6, यानी कि 6.25 इसका क्या आ जाएगा उत्तर आ जाएगा। ये था क्वेश्चन नंबर 22। ठीक है, आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 में दो गुने जीरो पॉइंट पाँच प्लस नौ भागा जीरो पॉइंट तीन प्लस दस गुने जीरो पॉइंट नाइन टू। अब यहाँ से सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, बोडमास के नियम के अनुसार भाग का काम करना है, तो भाग का काम यहाँ पास है हम लोगों को, तो यहाँ डायरेक्ट भी काम कर सकते हैं हम लोग। इसमें 5 में 2 से करेंगे 10, तो दशमलव एक अंक के, दशमलव एक अंक के पहले है तो यहाँ पास दशमलव आ जाएगा, यानी इसकी वैल्यू 1 हो जाएगा। अब प्लस है नाइन, नौ से भाग देना है कितना जीरो पॉइंट थ्री, तो नौ बटा कर सकते हैं जीरो पॉइंट तीन, ठीक है। अब यहाँ से अगर हम लोग इसका पॉइंट हटाते हैं तो ऊपर में क्या हो जाएगा, दस से गुना, क्योंकि पॉइंट के बाद एक अंक है, और प्लस यहाँ से दस पॉइंट दस से इसमें गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ सौ बीस, और नौ सौ बीस और पॉइंट कहाँ है, दो अंक के पहले, तो पॉइंट दे देंगे हम लोग दो अंक के पहले। अब यहाँ से ये तीन से कट जाएगा कितने बार में, तीन बार में, यानी कि वन प्लस ये तीस हो जाएगा और प्लस नाइन पॉइंट कितना टू जीरो, तो तीस और एक इकतीस, इकतीस और नौ कितना हो जाएगा चालीस, चालीस पॉइंट टू जीरो इसका क्या आएगा, उत्तर आएगा, मतलब कि दो नंबर ऑप्शन चालीस पॉइंट दो। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। चौबीस नंबर क्वेश्चन में one point one into seventy seven को डिवाइड करना है इलेवन से और इसको डिवाइड करना है सेवन से। जब भी अगर इस तरह का प्रश्न दिखाई दे तो हम लोग को क्या करना है, सतहत्तर इसको बटा ग्यारह करना है, भाग है ना तो उसको भी नीचे नीचे ही लिखना है, ठीक है। सतहत्तर भागा ग्यारह हो जाएगा और ये नीचे में ही क्या होगा, गुना हो जाएगा। जैसे दो भागा दो भागा दो है, ठीक है, तो दो ऊपर रहेगा, बाकी दो गुने दो क्या रहेगा, नीचे रहेगा। तो यहाँ से सतहत्तर ग्यारह सत्तर सतहत्तर कट जाएगा, है ना, ग्यारह से सात बार में और सात से ये सात खत्म हो जाएगा। तो वन पॉइंट वन में सात से गुना करेंगे तो सेवन पॉइंट कितना हो जाएगा, सेवन इसका उत्तर आएगा। क्वेश्चन नंबर ये था चौबीस। क्वेश्चन नंबर, अच्छा यहाँ जीरो पॉइंट क्या है, सेवन है, तो इसको रखे जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा, सेवन। फिगर से सतहत्तर कट गया, इसका पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर में क्या आ जाएगा, एक जीरो। अब यहाँ से सात से ये सात खत्म हो जाएगा। अब गुना करेंगे इसमें वन पॉइंट वन में टेन से, वन पॉइंट वन में टेन से गुना करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ दस पॉइंट एक अंक के पहले लगा देना, यानी कि इसका हो जाएगा कितना, ग्यारह। क्वेश्चन नंबर देखिए पच्चीस, थ्री सिक्स फोर जीरो को डिवाइड करना है फोर्टीन से, मल्टीप्लाइड बाई सिक्सटीन और प्लस कितना तीन सौ चालीस। यहाँ क्या करेंगे, सबसे पहले भाग का काम करना है तो भाग का काम करेंगे। यहाँ से चौदह से इसको काटेंगे तो चौदह दूनी अट्ठाईस हो जाएगा, चौदह दूनी अट्ठाईस से दो छः आठ चार चौदह छः चौदह छक चौरासी, छः बार में और ये जीरो, गुना करेंगे सोलह प्लस तीन सौ चालीस। अब सोलह से इसमें गुना कर लेंगे तो जीरो, सोलह छक छियानवे का छः होगा, नौ बचेगा, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस और नौ कितना हो जाएगा इकतालीस, यानी इकतालीस साठ और प्लस तीन सौ चालीस। तो ये अगर ऐड करेंगे इसको तो इकतालीस तीन चौवालीस और ये पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ इसका उत्तर आएगा। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स। सौ गुना जीरो पॉइंट दो प्लस जीरो पॉइंट जीरो वन गुना वन थाउजेंड प्लस कितना हो जाएगा एक सौ दस। अब इसका मान निकालना है तो गुना कर लेते हैं, सौ में दो से करेंगे तो दो सौ हो जाएगा, पॉइंट कहाँ जाएगा तो पॉइंट एक अंक के पहले यानी यहाँ पास आ जाएगा, प्लस एक हज़ार में एक से करेंगे तो एक हज़ार आ जाएगा, पॉइंट देखिए दो अंक के पहले है तो पॉइंट हम लोगों को दो अंक के पहले आ जाएगा, प्लस कितना एक सौ दस, तो यहाँ से एक सौ दस हो गया, ये दस हो गया तो एक सौ बीस और बीस कितना हो जाएगा एक सौ चालीस। क्वेश्चन नंबर ये था छब्बीस। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में है जीरो पॉइंट जीरो पाँच का जीरो पॉइंट पाँच डिवाइड करना है इसको zero point zero two five minus one point five into zero point five. तो सबसे पहले बोडमास के नियम के अनुसार हम लोग इसमें का का काम करेंगे। तो का का मतलब गुना होता है, तो इसको और इसको हम लोग क्या कर लेंगे, गुना कर लेंगे। तो पाँच में पाँच से करेंगे, दशमलव छोड़ करके गुना कर लेते हैं, तो पाँच में पाँच से करेंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस, पाँच में पाँच से करेंगे तो कितना आ जाएगा पच्चीस। अब यहाँ देखिए ये पॉइंट और यहाँ पॉइंट, तो पॉइंट के बाद दो अंक, पॉइंट के बाद तीन अंक, तो यहाँ भी पॉइंट के बाद क्या होना चाहिए तीन अंक, तो यहाँ तो दो अंक है तो एक जीरो लगा देंगे, यानी पॉइंट के बाद यहाँ क्या हो जाएगा तीन अंक हो जाएगा। अब इसको डिवाइड करना है कितना से जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव और यहाँ माइनस है one point one point five into zero point five. अब क्या करेंगे, जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव है, जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव है, तो एक बार में डिवाइड हो जाएगा। देखिए यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, तो ये एक बार में क्या हो जाएगा डिवाइड हो जाएगा। माइनस पंद्रह में पाँच से गुना करेंगे तो पचहत्तर आ जाएगा और ये पॉइंट दो अंक के पहले पड़ेगा, मतलब यहाँ पड़ेगा, तो एक में से जीरो पॉइंट सेवन फाइव घटाएंगे तो कितना आ जाएगा जीरो पॉइंट टू फाइव इसका उत्तर आएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देखिए, तीन बटा दस, तीन बटा दस, पाँच बटा सौ प्लस आठ बटा एक हज़ार। अब इसे क्या करना है, योगफल का मान दशमलव में क्या होगा, तो दशमलव के रूप में इसका हम लोगों को मान निकालना है। तो आइए इसको हम लोग क्या करेंगे, ये तीन बटा दस है ना, तो जीरो पॉइंट तीन लिख सकते हैं इसको। पाँच बटा सौ है तो दो जीरो है ना, तो दो अंक के पहले दशमलव पड़ेगा, यानी कि जीरो पॉइंट क्या हो जाएगा, जीरो पाँच प्लस आठ बटा एक हज़ार है तो तीन अंक के पहले दशमलव पड़ेगा, यानी कि जीरो जीरो एट, तो तीन अंक हो गया। अब यहाँ से तीनों को ऐड कर लेंगे तो जीरो पॉइंट थ्री फाइव और क्या हो जाएगा, एट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ये था ट्वेंटी एट। आइए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। एक सौ पचासी गुना पच्चीस और गुना में सोलह और बटा में है सैंतीस गुने पाँच सौ, सैंतीस गुने पाँच सौ। ठीक है, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, पाँच पच्चीस से इसको काट देते हैं, पच्चीस दूनी पचास, बीस बार में, चार से इसको काटते हैं चार बार में, और चार से इसको काटेंगे पाँच बार में, पाँच से इसको काटते हैं पाँच तिहाई पंद्रह और पाँच सते पैंतीस, तो सैंतीस से सैंतीस डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ से क्या बच गया, ये सिर्फ चार बचा है, तो चार ही क्या आ जाएगा, इसका सही उत्तर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस, तीस नंबर क्वेश्चन में है तैतीस पॉइंट तीन तीन बटा में वन पॉइंट क्या है वन। यहाँ से दशमलव हटाते हैं इसका, तो नीचे एक पर डबल जीरो लगाएंगे क्योंकि दशमलव के बाद दो अंक है। यहाँ इसका दशमलव हटाते हैं तो एक पर क्या हो जाएगा, एक जीरो, तो एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगा। अब इसे डिवाइड करना है ग्यारह से तीन हज़ार तीन सौ तैंतीस को, तो ग्यारह तिया तैंतीस, तीन उतारेंगे भाग नहीं लगेगा जीरो, फिर तीन ग्यारह तिया तैंतीस हो जाएगा तीन सौ तीन, यानी कि तीन सौ तीन बटा कितना आ गया दस, तो तीन सौ तीन बटा दस है तो पॉइंट एक अंक के पहले आ जाएगा, यानी कि तीस पॉइंट क्या आ जाएगा, तीन आंसर आएगा। ये था क्वेश्चन नंबर तीस। आइए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर इकतीस। इकतीस नंबर, ये उनतीस और ये कितना, ये हमारा इकतीस। ठीक है, अब सॉल्व कर लेते हैं हम लोग तीस को। क्वेश्चन नंबर तीस छूट गया था, तो क्वेश्चन नंबर तीस को सॉल्व कर लेते हैं। क्या है, zero point three zero four divide, अच्छा गुना में है बीस, गुना में बीस और बटा में है तीस पॉइंट चार गुने दो और इधर गुना में है जीरो पॉइंट वन। ये गुना में ऊपर में जीरो पॉइंट वन है, इसका पॉइंट हटाइए तो नीचे पॉइंट के बाद एक अंक है तो एक जीरो लगाएंगे एक पे, यहाँ से देखिए इसका पॉइंट हटाएंगे तो पॉइंट के बाद तीन अंक है ना, तो तीन जीरो लगा दीजिए। यहाँ से पॉइंट के बाद एक अंक है, एक अंक है, तो एक अंक है तो एक जीरो ही होगा, यानी कि एक पर एक जीरो। यहाँ से एक जीरो एक जीरो खत्म, यहाँ से एक जीरो और एक जीरो खत्म हो जाएगा, ठीक है। ये ये भी पॉइंट खत्म हो गया, तो 304 304 खत्म हो जाएगा। ये दो और यहाँ से देखिए एक जीरो एक जीरो खत्म हुआ था, दो बचा था तो दो से दो खत्म हो गया, यानी बच गया क्या हमारा वन बटा सौ। तो एक बटा सौ बचा, यानी कि हमारा हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन, यानी दो अंक के पहले पॉइंट आएगा तो यहाँ जीरो के पहले पॉइंट आ जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस हो गया। क्वेश्चन नंबर देखिए बत्तीस, बत्तीस नंबर क्वेश्चन में है जीरो पॉइंट वन बटा zero point zero one plus zero point zero one और बटा है जीरो पॉइंट वन। अगर इसे हम लोग सोल्व करना चाहें तो यहाँ से इसका पॉइंट हटाएंगे तो गुना करके नीचे हम लोग दस लगाएंगे, और अगर इसका पॉइंट हटाते हैं तो ऊपर में क्या हो जाएगा सौ। पॉइंट के बाद एक अंक था तो दस हो गया, पॉइंट के बाद दो अंक था तो सौ हो गया। यहाँ से इसका पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या हो जाएगा सौ, और इसका पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर क्या हो जाएगा दस। यहाँ से पॉइंट हट गया मतलब एक एक बचा, यहाँ यहाँ भी एक एक बचा है, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो खत्म हो जाएगा। यहाँ से हम लोगों को देखिए दस में एक से भाग देंगे तो दस ही आएगा, प्लस यहाँ क्या बच गया एक बटा दस बच गया, ठीक है। तो एक बटा दस है, इसका मतलब है कि दस प्लस ये हो जाएगा जीरो पॉइंट वन, तो दस पॉइंट और ऐड करेंगे तो दस पॉइंट क्या हो जाएगा एक, इसका उत्तर आएगा। क्वेश्चन नंबर ये था बत्तीस। अच्छा, इसका मान जो दिया है हमारा किसमें दिया है, बटा के रूप में ही दिया है, है ना। तो जब बटा के रूप में दिया है तो इसको हम लोग उससे अनुसार सोल्व कर लेंगे। जैसे दस और एक का क्या हो जाएगा दस, तो एक से यहाँ सौ और प्लस क्या हो जाएगा एक, यानी भिन्न का जोड़ निकाल लेंगे तो एक सौ एक बटा क्या आ जाएगा दस, यानी कि ऑप्शन नंबर एक इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर तैतीस। तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस बनाने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसे शेयर कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस में one point zero zero one है बटा ten in ten point zero one है। अब यहाँ से क्या करना है, जैसे एक हज़ार एक लिख लेते हैं, ठीक है, और नीचे भी बटा में क्या है एक हज़ार एक। अब यहाँ ऊपर में हम लोगों को क्या करना है कि नीचे पॉइंट है तो पॉइंट के बाद तीन अंक है तो एक पर कितना जीरो आ जाएगा तीन। यहाँ से नीचे वाला का ऊपर में लिखेंगे तो पॉइंट के बाद दो अंक है तो यहाँ दो जीरो लिख देंगे, ठीक है।
तो एक डबल जीरो से ये डबल जीरो खत्म हो जाएगा, एक हज़ार एक से एक हज़ार एक खत्म हो जाएगा, तो बच जाएगा कितना, एक बटा दस। यहाँ से देखिए ये एक हज़ार क्या है, एक है, और बटा में नीचे एक हज़ार एक है। इसका पॉइंट हटाएंगे तो ऊपर में क्या हो जाएगा, दस। पॉइंट के बाद एक अंक है तो एक जीरो लगाएंगे, ये खत्म हो जाएगा, बचेगा क्या, दस। तो इसे हम लोग दस दहा कितना, सौ, यानी कि एक सौ एक बटा कितना हो जाएगा, दस। एक सौ एक बटा कितना हो जाएगा, दस। तो एक सौ एक बटा दस को हम लोग क्या लिख सकते हैं, दस पॉइंट एक लिख सकते हैं। दस पॉइंट कितना लिख सकते हैं, दस पॉइंट एक। तो ऑप्शन में हमारा दस पॉइंट एक जीरो लिखा हुआ है, तो इसके बाद जीरो भी लिख देंगे तब भी हम लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। क्वेश्चन नंबर देखिए thirty four. Question number thirty four है इकसठ बटा दस हजार, इकसठ बटा दस हजार को दशमलव में बदलना है तो एकदम सीधा है, इकसठ बटा दस हजार है, मतलब एक पर चार जीरो ही है ना, एक पर चार जीरो है, ठीक है। तो जिसको लिखना है उसको हम लोग लिख लेंगे, इकसठ का है तो इकसठ लिख लेंगे। अब यहाँ से चार अंक के पहले पॉइंट आना चाहिए, तो एक अंक दो अंक, तो तीसरा अंक जीरो होगा, चौथा अंक जीरो होगा, है ना। तो यानी कि जीरो पॉइंट सिक्स वन इसका उत्तर आएगा। ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। देखिए question number thirty five, thirty five number question में है कि दो बटा पच्चीस को दशमलव के रूप में लिखना है इसमें भी। तो दो बटा पच्चीस है ना, इसमें हम लोगों को कोई वैसा काम करना है जिससे नीचे में दस आ जाए, सौ आ जाए या फिर एक हज़ार आ जाए, है ना। तो दस के घात के रूप में आ जाए, तो इसमें चार से गुना कर देंगे तो सौ आ जाएगा। चार से जब नीचे गुना करेंगे तो चार से ऊपर भी गुना करेंगे, यानी कि आठ बटा क्या आ गया, सौ। अब हम लोग इसे दशमलव के रूप में आसानी से लिख सकते हैं, नहीं तो आप पच्चीस बटा दो बटा पच्चीस है ना, तो पच्चीस से दो में आप भाग लगा करके भी इसे लिख सकते हैं। तो यहाँ दो अंक के पहले दशमलव आएगा, दो जीरो है नीचे, तो दो अंक के पहले दशमलव आएगा, यानी कि पॉइंट जीरो एट इसका उत्तर आएगा। छत्तीस नंबर, वन पॉइंट जीरो वन के समतुल्य कौन होगा? वन पॉइंट जीरो वन के समतुल्य कौन होगा? जैसे one point zero one, option से इसको हम लोगों को चेक करना पड़ेगा। ऑप्शन से क्या चेक करना है, जैसे ए वाला ऑप्शन क्या है, एक सौ एक परसेंट है, ठीक है। तो एक सौ एक परसेंट है, इसका मतलब है कि एक सौ एक बटा क्या है, सौ। तो एक सौ एक बटा क्या सौ हो जाएगा वन पॉइंट जीरो वन, क्योंकि डबल जीरो है तो दो अंक के पहले, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही उत्तर आएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी सेवन, 1.25 के समतुल्य है। तो यहाँ देखिए भिन्न के रूप में दिया गया है, ऑप्शन क्या है यहाँ भिन्न के रूप में है, तो इसको हम लोग भिन्न के रूप में लिख लेंगे। तो भिन्न के रूप में हम लोग कैसे लिखेंगे, इसमें तो 1.25 है तो 1.25 और बटा हो जाएगा कितना, इसको पॉइंट हटाएंगे तो 100, 25 से काटेंगे 5 बार में, 25 से काटेंगे 4 बार में। अब 4 से इसे पूर्णांक के रूप में लिखना है तो 4 इकाई 4 और 1 बटा क्या 4, यानी कि एक पूर्णांक एक बटा चार इसका उत्तर आएगा। Question number thirty eight, thirty eight number question में zero point seven five, zero point zero seven five इसे किस रूप में लिखना है, भिन्न के रूप में लिखना है। तो यहाँ से 75 और बटा क्या कर देंगे, 1000 कर देंगे। 25 से काटेंगे 3 बार में और 25 से काटेंगे इसको 40 बार में, तो क्या आ जाएगा तीन बटा चालीस, यानी कि ऑप्शन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर देखिए thirty nine, thirty nine number question में निम्न में से कौन सा संख्या युग्म 1.5 के बराबर है, यानी कि 1.5 के बराबर कौन सा होगा। तो इसको ऑप्शन से हम लोग को चेक करना पड़ेगा। पहला क्या है, 15% और पाँच बटा दो, तो 15% है मतलब पंद्रह बटा क्या सौ, ये 1.5 के बराबर नहीं है, 0.15 की, ये ऑप्शन गलत हो गया। ऑप्शन नंबर 2 देखिए 1.5%, 1.5% और क्या है छः बटा चार है, तो यहाँ से 3 और ये 2, यहाँ से तो ये आ जाएगा हमारा तीन बटा दो, मतलब 1.5 के बराबर ये वाला है, लेकिन ये वाला नहीं होगा। 1.5 बटा कितना 100, तो यहाँ पास ये 2 अंक पहले चला आएगा, यानी कि ये ऑप्शन भी नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन चेक करते हैं, 150% और फाइव बाई टू है, तो फाइव बाई टू है मतलब कि 2.5 है, तो जब यही नहीं आ रहा है तो इससे हमको मतलब नहीं है, दोनों में आना चाहिए। अब यहाँ देखिए चार नंबर ऑप्शन, चार नंबर जो ऑप्शन है 150% है और यहाँ थ्री बाई टू, तो थ्री बाई टू तो 1.5 होगा। अब 150 बटा सौ, एक जीरो से एक जीरो, यानी कि यहाँ से अगर इसको हम लोग हटाएंगे जीरो को तो यहाँ पॉइंट आ जाएगा, यानी 1.5 यहाँ भी 1.5 यहाँ भी, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा 4 इसका उत्तर आएगा। ये था क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। आइए देखते हैं question number forty. Question number forty, question number forty में भी क्या दिया है कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो तीन किसके बराबर है, तो भिन्न के रूप में है तो इसको हम लोग डायरेक्ट भिन्न के रूप में बदल लेते हैं। तीन बटा क्या हो जाएगा एक हज़ार, पॉइंट को हटाएंगे एक लगाएंगे और पॉइंट के बाद जितने अंक है उतने जीरो हम लोग डालेंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा तीन बटा एक हज़ार, तो तीन बटा एक हज़ार, तीन बटा एक हज़ार इसका सही उत्तर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर वन।